गोवा में दो दिवसीय ब्रिक्स सम्मेलन के दौरान आतंकवाद के खिलाफ ब्रिक्स के सभी देश एकजुट नजर आए, लेकिन यहां भारत लश्कर-ए-तैयबा और जैश-ए-मोहम्मद जैसे गुटों को आतंकवादी गुट घोषित कराने को लेकर कामयाब नहीं हो सका है। समिट के सेक्रेटरी अमर सिन्हा ने बताया कि घोषणा पत्र में ब्रिक्स देशों के बीच इन संगठनों के जिक्र को लेकर आम सहमति नहीं बन सकी, क्योंकि वह सिर्फ भारत और पाकिस्तान से जुड़ा हुआ मामला है। लेकिन घोषणा पत्र में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आतंकवादी घोषित किए जा चुके संगठनों से निपटने की जरूरत पर बल दिया गया है। अमर सिन्हा ने बताया है कि अधिकारी इससे भी काफी संतुष्ट हैं। वैसे घोषणा पत्र में आइसिस, अलकायदा और जुबहात-उल-नुसरा का जिक्र किया गया है। इससे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रविवार को शिखर सम्मेलन को संबोधित करते हुए कहा कि भारत के पड़ोस में आतंकवाद का मदरशिप चल रहा है, जो विकास तथा आर्थिक वृद्धि के ब्रिक्स के लक्ष्यों के लिए खतरा है। उन्होंने यह भी कहा कि आतंकवाद को पनाह देने वाले भी आतंकवादियों जितना ही बड़ा खतरा है। लेकिन इसके बावजूद पांचों सदस्य देशों से स्वीकार किए गए गोवा घोषणा पत्र में भारत की उन चिंताओं का जिक्र नहीं है जो सत्र के दौरान या प्रारंभिक सत्र के दौरान उठाई गई थी। वहीं सम्मेलन में आतंकवाद की जननी बताने को लेकर पाकिस्तान ने पी एम मोदी के बयान पर पलटवार किया है। पाक पी एम नवाज शरीफ के विदेश मामलों के सलाहकार सरताज अजीज ने आरोप लगाया है कि भारत अपने सहयोगी देशों को गुमराह कर रहा है। तो ब्रिक्स सम्मेलन में भले ही जैश लश्कर को आतंकवादी घोषित करने पर सर्वसम्मति नहीं बन पाई हो, लेकिन ब्रिक्स के सभी देशों ने आतंकवाद के खिलाफ एकजुटता जरूर दिखाई है। देखते रहिए D B live.